Hello friends, welcome to Radha kitchen Tadka. आज हम बनाएंगे करवाचौथ स्पेशल मिठाई की recipe. इसे आप दिवाली पर भी बना सकते हैं, karwachauth पर भी बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनने वाली और टेस्टी मिठाई की recipe है। इसके लिए गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी थी मैंने और इसके अंदर डाल दिया है चार से पाँच चम्मच देसी घी। देसी घी में बनी हुई मिठाइयाँ बहुत ही स्वादिष्ट होती हैं। इसके अंदर आधा कप डाल दिया है बेसन। अच्छी तरह से इसे रोस्ट कर लेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही बेसन को रोस्ट करना है। ज़्यादा हाई फ्लेम रखेंगे तो ये जल सकता है बेसन, इसीलिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे। बेसन रोस्ट हो रहा है तब तक छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। एक कप लिया है मिल्क पाउडर, किसी भी ब्रांड का आप मिल्क पाउडर ले सकते हैं, और एक कप ही डाल दिया इसके अंदर रूम टेम्परेचर का दूध। दूध ना ज़्यादा ठंडा है ना ज़्यादा गर्म है। अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए घोल बनकर तैयार है। जैसे ही आप इसे मिलाएंगे बिल्कुल लम्स फ्री बैटर सा बन जाएगा, इसका अच्छा सा घोल बनकर तैयार हो जाएगा। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कर दे, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन प्रेस करें ऐसे ही इंटरेस्टिंग recipe देखने के लिए। ये मिल्क पाउडर और दूध का अच्छा घोल बनकर तैयार हो चुका है। इसे रख देंगे साइड में और फिर से हम चलते हैं गैस की तरफ। इसे अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे लो फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे। लो फ्लेम पर जैसे आप बेसन को रोस्ट करेंगे अंदर तक बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाएगा, बिल्कुल भी कच्चा फ्लेवर आपको नहीं आएगा। ये देखिए, अगर आप चाहते हैं थोड़ा लाइट कलर तो आप इस समय भी इसे इसके अंदर बाकी की सामग्री डाल सकते हैं, बट हम इसको थोड़ा सा और रोस्ट करेंगे, थोड़ा सा डार्क कलर करने के लिए। लो फ्लेम पर करेंगे तो ये जलेगा नहीं और अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। और भी आपको recipe देखनी है, जैसे कि मिल्क पाउडर से barfi बनाने की recipe, मिल्क पाउडर से पनीर बनाने की recipe और आंगनबाड़ी में मिलने वाले दूध से ढेरों recipe देखना चाहते हैं तो आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं। इसी तरह की अनेकों recipe आपको मिलेंगी। धीरे धीरे लो फ्लेम पर इसे रोस्ट कर लेंगे और ये देखिए बिल्कुल अच्छा सा कलर आ चुका है, अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है, बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है। अभी जो हमने घोल बनाकर तैयार किया था मिल्क पाउडर और दूध का, उसे डाल देंगे। उसे डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला देंगे एक बारी। बहुत ही जल्दी बनने वाली recipe है, झटपट बन जाती है और टेस्ट में लाजवाब है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। और क्योंकि आप इसे शुद्ध घर में बना रहे हैं इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। अभी इसके अंदर डाल दिया है मैंने चीनी का पाउडर। आप खड़ी चीनी भी डाल सकते हैं, चीनी का पाउडर इसलिए डाल दिया ताकि अच्छी तरह से वो मिल सके, क्योंकि दूध और मिल्क पाउडर जब हम बेसन के अंदर डालेंगे तो बहुत जल्दी ही गाढ़ा हो जाए।
इसीलिए मैंने चीनी को पीस कर डाल दिया है। जब आप बर्फ़ी बनाएँगे, ये recipe आप अपने घर में बनाएँगे तो बिल्कुल खोए की बर्फ़ी जैसा टेस्ट आएगा आपको। बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने बेसन की बर्फ़ी बनाई है। मिल्क पाउडर से बिल्कुल खोए वाला टेस्ट आएगा। और ये देखिए, अच्छी तरह से पैन को छोड़ दिया है। बर्फ़ी सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। गैस को ऑफ कर दिया है मैंने और यहाँ पर मैंने केक टिन ले लिया है। अब थाली प्लेट किसी में भी इसे सेट कर सकते हैं। बटर पेपर लगा दिया है ताकि बर्फ़ी को निकालना आसान हो जाए। और फिर मैंने थोड़े से पिस्ता डाल दिए हैं। पिस्ता, बादाम आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं या इसे स्किप भी कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। अभी इसके अंदर डाल देंगे जो हमने बर्फ़ी का मिश्रण बनाकर तैयार किया था उसे डाल देंगे। जो बर्फ़ी हमने बनाकर तैयार की है उसे डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे प्रेस कर देंगे, बिल्कुल बराबर कर देंगे ताकि बर्फ़ी अच्छी तरह से जम सके। और फ्रेंड्स, recipe पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कर दे। एक घंटे के लिए इसे सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। एक घंटे के बाद हमारी बर्फ़ी सेट हो चुकी है। इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट के अंदर। इसे उल्टा कर कर रखेंगे प्लेट को और थोड़ा सा थपथपा देंगे ताकि अच्छी तरह से निकल जाए, क्योंकि बटर पेपर लगाया है, बर्फ़ी आसानी से निकल जाती है। इसे निकाल लेंगे और ये हमारी बर्फ़ी सेट होकर बिल्कुल तैयार है। कट कर लेंगे, आप कट से ही अनुमान लगा सकते हैं कितनी सॉफ्ट बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। खाने में बहुत ज़्यादा लाजवाब मिठाई बनकर तैयार हुई है। I hope video बहुत पसंद आ रही होगी। प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। Thanks for watching.